Hello and again welcome to my YouTube channel. Uh, I am with you Dr. Mohammad Danish और uh, today's session uh, is about the UP Higher Education Service Commission exam and उसका होने वाला इंटरव्यू। ओके, तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि 30 अक्टूबर 2021 से Uttar Pradesh higher education service commission ने असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम कंडक्ट कराना शुरू करा दिया है, जिसका पहला चरण 30 तारीख को हुआ। उसके बाद दूसरा चरण भी तेरह तारीख को प्रस्तावित था, तो वो भी उम्मीद करता हूँ सक्सेसफुली हो गया होगा। तो अब इसके बाद भी चरण कुछ बचे हुए हैं जिसमें कि बाकी बचे हुए सब्जेक्ट्स का एग्ज़ाम कंडक्ट कराना है। तो हालांकि ये एग्ज़ाम भी काफ़ी जो है सुर्खियों में रहा और पहला चरण में भी काफ़ी त्रुटियां देखने को मिली, काफ़ी बच्चों के एडमिट कार्ड जो थे वो इशू नहीं हुए। उसके बाद उसमें आयोग ने ये बताया कि उन बच्चों ने जो है फॉर्म सही से नहीं भरे थे या किसी ने रजिस्ट्रेशन नंबर गलत डाल दिया था, उसके अगेंस्ट पेमेंट कर दिया था, ब्ला ब्ला ब्ला। तो बहुत सारी चीज़ें सामने देखने को आई, तो उस पर काफ़ी बच्चों ने एजिटेशन भी किया और उसके बाद आ, कुछ बच्चों के एडमिट कार्ड भी जारी किए गए और एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया। तो काफ़ी सारी चीज़ें इसमें देखने को मिली हैं। अब जाहिर सी बात है यूपी का एग्ज़ाम है तो बिना त्रुटि के हो जाए ऐसा तो पॉसिबल है ही नहीं। इससे पहले भी हम देख चुके हैं पीजीटी का एग्ज़ाम हुआ, उसमें बहुत सारी बच्चों की शिकायतें जो है बच्चे चैनल पे शेयर करते हैं, चाहे वो कट ऑफ को लेके हो, चाहे उनके मार्क्स को लेके हो, कि जिसके ज़्यादा नंबर है उसका सिलेक्शन नहीं हुआ, जिसके कम नंबर है उसका सिलेक्शन हो गया। और रिटर्न में भी यही हुआ। और उसके बाद जब इंटरव्यू की फाइनल लिस्ट आई तो उसमें भी अभी भी बच्चे समझ नहीं पा रहे हैं कि किस तरीके से, इवन मैंने भी जो वीडियोस दो शेयर शेयर की हैं कट ऑफ के ऊपर, तो बच्चों ने मुझ, मुझे काफ़ी उसमें कहा है कि सर आपने गलत एनालिसिस की है, इतनी कट ऑफ वाले का सिलेक्शन नहीं हुआ। बट अगर उस लिस्ट को सही से एनालाइज किया जाए तो उसके हिसाब से तो वही कट ऑफ बननी चाहिए जो कि मैंने बताई जनरल कैटेगरी की, ओबीसी की, एससी एसटी की। लेकिन जिस तरीके से सिलेक्शन हुआ है तो उसमें मैं ये नहीं कहूँगा कि मेरी बताई हुई कट ऑफ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि बच्चों ने खुद ये कम इश्यूज़ रखे हैं कि कम कट ऑफ वाले का जो है सिलेक्शन हो गया और ज़्यादा कट ऑफ जिसकी रही, इसके नंबर ज़्यादा रहे, उसका सिलेक्शन नहीं हुआ। तो अब इस पर मैं तो कोई कमेंट नहीं कर सकता ये किस तरीके से हो रहा है, ये तो फिर आयोग की प्रक्रिया का ही सवाल है। फिर जीआईसी का एग्ज़ाम हुआ, जीआईसी एग्ज़ाम का भी अभी तक आप देख रहे हैं नवंबर चल रहा है, नवंबर मिड होने वाला है और ना ही तो कोई उसकी जो है रिज़ल्ट डिक्लेयर किया गया है कि रिज़ल्ट डिक्लेयर हो या कोई करेक्टेड आंसर कीज हो, क्योंकि जब तक रिज़ल्ट डिक्लेयर नहीं होगा तो बच्चे किस तरीके से तैयार कर पाएंगे अपने आप को कि वो मेंस का एग्ज़ाम दें या ना दें। उन्हें यही उम्मीद नहीं हो पा रही है कि वो उन्हें मेंस देने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। और जहाँ पर आपने 18 दिसंबर को मेंस का एग्ज़ाम प्रस्तावित किया हुआ है तो ये 18 दिसंबर को हो भी पाएगा या नहीं हो पाएगा, या आगे 18-19 तारीख जो भी इसकी डेट है उसके आगे बढ़ेगा। क्योंकि ये चीज़ बहुत गलत होती है कि अगर आप कोई शेड्यूल बना रहे हैं तो अपने शेड्यूल की डेडलाइन को ध्यान में रखते हुए ही अपनी प्रक्रिया चलाएं। वो प्रक्रिया चलती है अपने हिसाब से और हम टाइम पहले से डिसाइड कर लेते हैं। तो फिर प्री और मेंस कराने का मकसद क्या, फिर एक सा एक एक एग्ज़ाम कराया जाए, उसी से डिसाइड हो जाए, जैसे कि पीजीटी के एग्ज़ाम में होता है कि रिटर्न हुआ, उसका इंटरव्यू हुआ, जो जैसा कि यूपी हायर एजुकेशन कमीशन में भी हो रहा है। तो अब सवाल ये होता है कि जैसे तीस अक्टूबर का या पहला चरण या दूसरा चरण हो गया, उसके बाद जिस सब्जेक्ट में हुआ तो बच्चों ने अपने स्कोर्स देखे और मार्क्स देखने के बाद जो भी पुरानी कट ऑफ या पिछले सालों की जो कट ऑफ रही है और इस बार की क्या कट ऑफ रहने वाली है, उस हिसाब से बच्चे एक आंकड़ा लगाते हैं कि हाँ भाई हमें जो है इंटरव्यू देने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो मैं आज इस पर बात करूँगा कि इंटरव्यू की तैयारी अभी से शुरू कर दें, क्योंकि अब धीरे धीरे पहला चरण दूसरा चरण जो है समाप्त हो चुका है, उसके बाद जो बचे हुए चरण हैं वो भी जल्दी जल्दी हो जाएंगे। फिर ये लोग इंटरव्यू के लिए कॉलिंग शुरू कर देंगे। तो अपनी एक इंटरव्यू की अप्रोच बनाना शुरू कर दीजिए, अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए और देखिए कि एक इंटरव्यू की क्या अप्रोच रहती है। तो मेरा तो सुझाव यही है कि अपने सब्जेक्ट्स को क्लियर रखिए, क्योंकि ये असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम है, जैसा कि पेपर आया था उसी तरीके से इंटरव्यू भी होने वाला है, ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि पीजीटी का पेपर का जो लेवल था आपने देख लिया, तो उसमें भी क्या हुआ, किस तरीके से इंटरव्यूज़ हुए, तो जैसा कि पेपर का लेवल होता है वैसे ही इंटरव्यू होता है। उसी तरीके से UP higher education service commission का जो सब्जेक्ट वाला जो पेपर था <clears throat> वो काफ़ी स्टैंडर्ड था, नेट के लेवल के सवाल थे और उससे भी ऊपर थे। तो ये पूरी उम्मीद है कि ये अगर फेयर सिलेक्शन होता है, कोई इसमें कोई जो है राउंड अबाउट नहीं है, तो पूरा पूरा आपकी नॉलेज चेक की जाएगी और आपकी नॉलेज पे ही सिलेक्शन होगा। तो बहुत डीप नॉलेज होना चाहिए अगर आप किसी भी सब्जेक्ट से देना चाहे वो ज्योग्राफी हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, कॉमर्स हो, या जो भी सब्जेक्ट आपका रहा हो, एजुकेशन है ना, हिंदी, इंग्लिश, जो भी है, तो उसमें आप आपको सब्जेक्ट नॉलेज बहुत अच्छी होना चाहिए, क्योंकि ये असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम है। आपको डिग्री कॉलेजेस के B A, B S C, B com के बच्चों को या M S C, M com के बच्चों को आपको पढ़ाना रहेगा, तो आपकी नॉलेज का जो है लेवल बहुत हाई होना चाहिए। तो इस बात को ध्यान रखिएगा कि पेपर का स्टैंडर्ड भी दिखाता है कि ये एक UP higher education service commission का एग्ज़ाम है, एक असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एग्ज़ाम है, तो इंटरव्यू भी उसी लेवल का होगा। आप इसको हल्के मत लीजिएगा, काफ़ी पढ़ के डिटेल में, क्योंकि तीस नंबर मैं उम्मीद करता हूँ कि जैसे कि पीजीटी में बांटे गए, शायद इसमें ना बांटे जाएं, इसमें प्रॉपर नॉलेज के बेस पे आपको चांस दिया जाए। तो मेरी तो यही दुआ है, क्योंकि इससे एक सबसे चीज़ एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि जो वाकई में टैलेंटेड है या जिसके अंदर नॉलेज है वही आगे जाएगा। फिर कहीं कोई ऐसा सीन सामने नहीं आता है कि इसको कम नॉलेज है या जो जो डिज़र्व नहीं करता है वो आगे चला गया और जो अनडिजर्विंग है वो पीछे रह गया। तो कंपटीशन का एक जो है मतलब ख़त्म हो जाता है। क्वालिटी टीचर जिसे हम कहते हैं कि अगर आप अच्छे बच्चे, अच्छे स्टूडेंट बनाना चाहते हैं तो टीचर भी अच्छे होना चाहिए, क्वालिटी टीचर्स होना चाहिए, क्वालिटी प्रोफेसर्स होना चाहिए। तो उस क्वालिटी के जो पैरामीटर्स हैं उसका यही है कि एक तो रिटन टेस्ट होता है, रिटन टेस्ट बच्चा क्वालिफाई करता है, उसके बाद वो इंटरव्यू फेस करता है, इंटरव्यू में अपने आप को डिफाइन करता है कि हाँ उसके अंदर पोटेंशियल है, कैपेबिलिटी है, तभी वो आगे जाता है। तो मेरी तो सलाह यही है कि जो जो बच्चे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हाँ उनका इंटरव्यू में चांस मिलेगा, तो वो अभी से जुट जाएं और अपने सारे कॉन्सेप्ट्स को ब्रश अप कर लें, ठीक है, क्योंकि बहुत अच्छे लेवल का इंटरव्यू होगा। या जो भी लोग ऑलरेडी दे चुके हैं या जो देते रहते हैं यूनिवर्सिटी के पैनल का या जो भी सिलेक्शन कमेटी होती है, अगर आपने पीएचडी किया हुआ है तो आपके पीएचडी से सवालात होंगे, और आपने पीएचडी नहीं किया है तो अगर आप कहीं पढ़ा रहे हैं तो आपके एक्सपीरियंस से सवालात होंगे। आपको ये भी डिसाइड करना होगा कि आपका कौन सा सब्जेक्ट फेवरेट है या किस सब्जेक्ट में आपको इंटरेस्ट है, तो उससे भी सवाल होंगे कि आपसे पूछा जाएगा कि आपका सब्जेक्ट कौन सा इंटरेस्टिंग है, आपको क्या अच्छा लगता है। तो ये भी चीज़ आपको डिसाइड करनी होगी पहले से पहले। आप एक सब्जेक्ट ध्यान करके रखें, अच्छे से तैयार करके रखें, उसमें सवालात होंगे। कई बार ऐसा होता है कि सब्जेक्ट में से भी पूछ लेते हैं विच टॉपिक आपको बहुत अच्छा लगता है तो या इंटरेस्टिंग है आपका, तो उस पर सवाल होते हैं। एक्सपीरियंस के ऊपर कि आपने क्या क्या सब्जेक्ट पढ़ाए हैं। तो मेरा क्या है, मैं अक्सर इंटरव्यूज़ देता रहता हूँ क्योंकि मैं I am already teaching, तो यूनिवर्सिटीज़ में या कॉलेजेस में जहाँ जो हैं तो जो भी सब्जेक्ट में पढ़ा रहा होता हूँ तो वो मुझसे वही उसी से सवाल पूछते हैं कि which subjects do you take, या, या आप कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं या कौन कौन सब्जेक्ट पढ़ाए हैं। तो वो जनरली क्वेश्चन जो है वो उन्हीं सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं। अगर आप फ्रेशर हैं <clears throat> तो फिर जो है आपसे कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जो ऑलरेडी टीचिंग है तो उनके पास ये एडवांटेज है कि आप अपने सब्जेक्ट्स जो पढ़ा रहे हैं उनको अच्छा कर लें, बाकी अपने जो नॉलेज है उसको ब्रश अप कर लें। तो ये तो मैंने इंटरव्यू के बारे में बताई। बाकी <clears throat> मैं एक और नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा प्रॉपर डिटेल्ड एक इंटरव्यू के ऊपर कि how to face interview of UP higher education service commission. तो ख़ास तौर पे मैं कॉमर्स पे फोकस करते हुए बनाऊंगा क्योंकि कॉमर्स सब्जेक्ट से ही मैं परस्यू कर रहा हूँ या पढ़ाता भी हूँ बच्चों को कॉमर्स या उससे एसोसिएटेड जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो मैं देखता हूँ। तो मेरी सलाह यही है कि आप लोग बहुत डीप में जो है अपने रिवाइज़ करें, क्योंकि इसको हल्के बना लें कि अगर हमने रिटर्न में स्कोर कर लिया तो मैंने जो पिछले साल के स्कोर देखे तो जिसने टॉपर से भी ज़्यादा नंबर आए थे रिटर्न में, उसको इंटरव्यू में टॉपर से कम मार्क्स मिले। यानी कि जिसने रिटर्न में हाईएस्ट मार्क्स थे, मतलब रिटर्न में फर्स्ट रैंकर के सेकंड रैंकर से कम से कम दस से पंद्रह नंबर का फ़र्क था, लेकिन उसके इंटरव्यू में मार्क्स उस बच्चे से ज़्यादा थे जिसने रिटर्न में ज़्यादा स्कोर किया। तो कोई ये ना समझे कि मैंने अगर रिटर्न में नंबर ज़्यादा आ गए तो मेरे इंटरव्यू में भी अच्छे नंबर आएंगे, ऐसा कोई गारंटी नहीं है। यह डिपेंड करता है कि आप इंटरव्यू में कैसा परफॉर्म करें। चाहे तो आप पुराने रिजल्ट उठा लें, लिस्ट खोल लें जो मैंने भी शेयर की हैं, उसमें आप देख लें कि बहुत बहुत अच्छा स्कोर किया है बच्चों ने रिटर्न में, लेकिन इंटरव्यू में जो है उनके मार्क्स में काफ़ी डिफरेंस पाया गया। तो यानी कि ये बात प्रूव करती है कि इंटरव्यू जो है प्रॉपर तरीके से होगा और उम्मीद यही करता हूँ कि आपकी प्रॉपर जो है जेन्युइन नॉलेज चेक की जाएगी। ओके, तो इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा और आने वाली आगामी वीडियोस में मैं इंटरव्यूज़ के ऊपर ही बात करूंगा। और जिन जिन बच्चों का आज पेपर हुआ है तेरह तारीख को, तो वो जो है अपने मार्क्स शेयर करें कि हमारे इतने मार्क्स बन रहे हैं, इतनी कट ऑफ के चांसेस हैं, तो एक अंदाज़ा लग जाएगा कि हाँ कितना कट ऑफ जा सकती है, जिससे कि एक एक अनुमान एक लगाया जा सके, एक जजमेंट लिया जा सके। ओके, तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो उसको ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और जुड़े रहिएगा मेरे साथ, जिससे कि टाइम टू टाइम आपके लिए मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ ला सकूँ। और एक बात, हाँ, अगर कोई भी आपको वीडियो पसंद नहीं आती तो आप उस पर कमेंट करिए, बताइए कि इसमें ये गलती है, तो I will try to improve. मैं ये नहीं कहता कि मेरी हर वीडियो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। I am also human being, I can also commit error. ऐसा नहीं है कि मैं वो एरर फ्री हूँ। मेरी जितनी समझ है मैं उस हिसाब से चीज़ों को एनालाइज करता हूँ। अगर कोई चीज़ गलत है तो उसको आप एक्सेप्ट मत करिए। मैं आपको पूरी अथॉरिटी देता हूँ, पूरे you are you have the full right to criticise me, you have the full right to say criticism, but in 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 a healthy manner. कोई एब्यूसिव लैंग्वेज अभी तक तो फिलहाल किसी भी ऑथर, किसी भी व्यूअर ने मेरे साथ यूज़ नहीं किया। बहुत अच्छे कमेंट मिल आते हैं, बहुत प्यार आप लोगों ने दिया और आप लोग बहुत भरोसा जताते हैं, तो मेरी भी उम्मीद होगी कि मैं आपके भरोसे पर खरा उतरूँ। हो सकता है कि मैं कोई शायद एनालिसिस में थोड़ी गड़बड़ कर जाऊँ या कोई गलती हो, लेकिन पूरी कोशिश करता हूँ कि आपके लिए एक सही चीज़ आपके सामने रखूँ। ओके, तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। Thank you very much for watching today's video. Thank you.